हेलो तो स्वागत है आप सबका teams4win में। और जैसा देखो पिछले मैच में बोला था मैंने कि भाई इंग्लैंड के जीतने के चांसेस थोड़े से कम रहेंगे और वेस्ट इंडीज़ अच्छा कर सकती है, और स्पेशली एविन लुइस, याद है वीडियो में ग्रैंड लीग के लिए भी सीवीसी बोला था, इवन वीडियो में बताया भी था डिफरेंशियल अगर वाइस कैप्टन अगर आप कुछ ट्राई करना है तो एविन लुइस डेफिनेटली वो ऑप्शन है। एविन लुइस सबसे ज़्यादा पॉइंट्स उसने दिए थे। अब आज के लिए कौन हो सकता है डिफरेंशियल, क्या आज के लिए स्टैट से सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस, तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ साथ वीडियो पसंद है लाइक ज़रूर कर देना, उसमें बड़ी कमी दिखाते हो तुम जीतने के बाद भी ना, मेहनत थोड़ी लगती है यार, ऐसे बस ऐसे क्लिक करना है, ठीक है, फटाफट से कर देना। और बाकी Telegram Channel अगर आपने ज्वाइन नहीं किया हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसका भी लिंक मिल जाएगा, फटाफट से जाके उसको भी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि काफ़ी सारी जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स वगैरह है ना वहीं पर आती है। एंड आज के लिए तो एक चीज़ और बढ़िया है कि मैच आज जल्दी है, आज आपको ऐसा साढ़े ग्यारह बजे तक देखने की ज़रूरत नहीं है हेडलाइन को। आज सात बजे ही वैसे मैच रहने वाला है, विवियन रिचर्ड स्टेडियम में होगा, सर विवियन रिचर्ड स्टेडियम में। अब 23 मैचेस हो चुके हैं, 13 जीते चेज करने वाली टीम ने, 10 जीते बैटिंग फर्स्ट ने। बारिश का माहौल था थोड़ा पिछली बार, इस बार थोड़ा सा क्लियर है, तो चांसेस है कि आपको भाई पूरा ही मैच जो है वो होते हुए दिख जाएगा। अब बाकी बात करें अगर स्कोर की, तो देखो पहले जो 2023 में मैचेस वहाँ पर अच्छे स्कोर भी बने, 325, 274, वेस्ट इंडीज़ ने एक बार कम भी बनाया था, तब इंग्लैंड ने चेज कर दिया था। अभी वाले में क्या हुआ है, जो परसों के दिन मैच हुआ उसमें इंग्लैंड ने 209 बनाए, वेस्ट इंडीज़ ने 157 बनाया। बोलोगे जीत कैसे गए, जिसने नहीं देखा हो वो कंफ्यूज होगा, जिसने मैच खेला था जीता था ना उनको तो पता होगा। तो डकवर्थ लुईस सिस्टम से जो है इनको थोड़ा टारगेट मिला था 157 का 37 ओवर्स में, बट इन्होंने बड़ी जल्दी चेज कर दिया। I think 37 या 35 ऐसे कुछ ओवर्स में मिला था। 6 विकेट पेस के थे, 6 विकेट उस मैच में जो है स्पिन को मिले थे। अब जनरली यहाँ पर क्या होता है, आप ज़्यादातर मैच में देखोगे पेसर्स के विकेट पहली इनिंग में ज़्यादा है, इस एक मैच को छोड़ के 5 विकेट 2 विकेट, ठीक है, 5 विकेट 3 विकेट, यहाँ पर तो 6 और 0 वाला माहौल बन गया था। अब उसके अलावा अगर बाकी बात की जाए विकेट्स की, तो फर्स्ट इनिंग में ही विकेट ज़्यादा गिरते हैं, हालांकि सेकंड में थोड़े से कम गिरते हैं, टारगेट टीम जो है वो चेज कर देती है क्योंकि। अब उसके अलावा अगर बात की जाए इंग्लैंड की प्लेइंग 11 की, तो यहाँ से वैसे चेंजेस होने नहीं चाहिए, बट एक चेंज जो मेरे को लगता है इंग्लैंड को कर लेना चाहिए, अब पता नहीं इंग्लैंड करे ना करे, वो है जेमी ओवरटन का। इसकी जगह तो अगर एक बॉलर खिला ले जो थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेता है वो ज़्यादा बेटर चॉइस I think रहेगा, बट इंग्लैंड जो है जेमी ओवरटन को फिलहाल के लिए प्योर बैट्समैन की तरह खिला रही है, और जेमी ओवरटन ने रन बनाए पिछले मैच में 0। पिछले भी कुछ मैचेस में स्कोर देखोगे तो जेमी ओवरटन की तरफ से कुछ ज़्यादा खास आया नहीं है अभी तक, ठीक है। बाकी अगर देखा जाए तो फिल सोल्ट और आपको यहाँ से Will Jacks जो ओपन करते हुए दिख जाएंगे, एंड जिसमें कि इम्पाउंड वैसे ठीक है, दोनों ही है, विकेट कीपर है, फिल सोल्ट के साथ में जा सकते हो, रन उन्होंने 18 बनाए थे। Will Jacks का क्या है कि पिछले मैच में चूंकि अब पिछले में क्या हुआ ना मैच में Will Jacks से वैसे बॉलिंग करानी चाहिए थी, बट इंग्लैंड शायद उस चीज़ में चूक गई। इस बार इंग्लैंड बॉलिंग करा सकती है, स्पेशली अगर पहले बॉलिंग वो करने आते हैं तो, ठीक है।
इस वजह से। बाकी Will Jacks I think उस लिहाज से फिर डेफिनेटली एक इंपॉर्टेंट चॉइस बनता है। बाकी जॉर्डन कॉक्स ने बनाए सत्रह। हालांकि जॉर्डन कॉक्स एक वो डिफरेंशियल पिक में ज़रूर आ जाता है, क्यों? क्योंकि देखो जॉर्डन कॉक्स की तरफ से ना ऐसी बैटिंग भी आती है और बहुत बार ऐसा होता है कि बैटिंग आती है जॉर्डन कॉक्स को भी इस तरीके से रन बना देता है, तो एक डिफरेंशियल ज़रूर आप ट्राई कर सकते हो। हालांकि बहुत ज़्यादा सेफ ऑप्शन तो नहीं है स्मॉल लीग के हिसाब से देखा जाए तो। बाकी जैकब बेथल है सत्ताईस रन और जीरो विकेट, एक ओवर इन्होंने डाला था, ज़्यादा डालने का मौका ही नहीं दिया लुइस ने। उसके बाद में यहाँ से लियम लिविंगस्टन है अड़तालीस रन और साथ में एक विकेट इनकी तरफ से देखने को मिला। एंड डेफिनेटली को सीवीसी टाइप चॉइस भी बनेगा लिविंगस्टन, क्योंकि रिसेंटली रन भी बनाते हुए दिखा है और विकेट्स भी लेते हुए दिखा है लिविंगस्टन ना, बॉलिंग भी रेगुलरली करा रहा है। सैम करन ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट बनता है, थर्टी सेवन रन जीरो विकेट थे हालांकि। बाकी डैन माउसले रन बनाए आठ। अब वही चीज़ की बॉलिंग कराने का देखो मौका मिला नहीं, अदरवाइज आपको जैकब बेथल हो गया, ठीक है, डैन माउसले हो गया, ये बॉलिंग कराते हुए नजर आते, बट लुइस भैया ने इतना भाई तोड़ा इनको कि मौका ही नहीं मिला, मैच थोड़ा जल्दी खत्म कर दिया उन्होंने। बाकी आठ रन डैन माउसले ने यहाँ से बनाए थे। रिसेंटली में रन तो डैन माउसले के नाम नहीं है। विकेट्स की बात करें तो तीन जीरो एक जीरो एंड यहाँ से दो और फिर यहाँ से एक विकेट है, तो बॉलिंग से फिर भी ठीक ठाक फॉर्म में फिलहाल के लिए है। उसके बाद में जैमी ओवरटन देखो प्योर बैट्समैन के रूप में खेल रहा है, तो मैं उतना पिक नहीं करूंगा जैमी ओवरटन को। ग्रैंड लीग में भी बहुत कम टीम में मैं इसको ट्राई करने वाला, हालांकि पूरा इग्नोर नहीं करने वाला। बारह तेरह टीम अगर आप भी बना रहे हो ग्रैंड लीग की तो भाई एक दो टीम में आप जरूर जैमी ओवरटन को ट्राई कर सकते हो, स्पेशली तब अगर आप टॉप ऑर्डर ड्रॉप कर रहे हो, ठीक है। उसके बाद में यहाँ से जोफ्रा आर्चर है, इंपॉर्टेंट रहेगा। अब लास्ट मैच जीरो विकेट देख के मैं बोलूँगा कि बहुत ज़्यादा भावनाओं में मत बह जाना कि भाई पिछले मैच में जीरो विकेट थे और विकेटलेस रहा था तो पिक नहीं करना है। तो जोफ्रा आर्चर भाई आपको पता है काइंड ऑफ बढ़िया बॉलर है। फिलहाल के लिए जो रिसेंटली विकेट्स निकाले हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं, ऐसा नहीं कि भाई विकेट नहीं निकाल रहा है। आदिल राशिद के लिए तो फिर ये ग्राउंड बनता ही है, तो एक विकेट राशिद के नाम भी था। अब अगर यहाँ से आप डिफरेंशियल में जॉर्डन कॉक्स वगैरह ट्राई नहीं कर रहे और बॉलर में किसी और के साथ में जाना है तो बॉलर में आपके पास में जॉन टर्नर एक बहुत बढ़िया वैसे ऑप्शन है, बॉलिंग ठीक ठाक रही थी। और विकेट्स की जब बात करें ना तो जॉन टर्नर देखो या तो विकेटलेस है और या फिर उसने भाई सीधे दो तीन चार विकेट पर ही हाथ मारा है। तो एक ग्रैंड लीग के लिए definitely captain vice captain John Turner यहाँ से बनता है। आ, उसके अलावा यहाँ से अगर बेंच की बात की जाए तो बेंच में आ जाते हैं कौन, बेंच में यहाँ से माइकल पेपर है, रीस टॉपले है, शकीब महमूद है, जफर चौहान है। अब इंग्लैंड वैसे काइंड ऑफ चेंज कर सकती है जॉन टर्नर को क्योंकि विकेट नहीं लिया इस वजह से, हालांकि बाकी सबने भी नहीं लिया था, बट स्टिल जॉन टर्नर के ऊपर वो तलवार जरूर लटकेगी। एंड अगर जॉन टर्नर रिप्लेस होता है तो वो शकीब महमूद के साथ में रिप्लेस होने के सबसे ज़्यादा हाई चांसेस रहेंगे। शकीब महमूद वैसे एक डिसेंट बॉलर है जो डेफिनेटली अब मिनी जीएल टाइप या तीस पैंतीस या अगर दस पंद्रह मेंबर वाले लीग्स पे खेल रहे हो तो उसमें ज़रूर एक डिफरेंशियल पिक के रूप में आपके लिए हो सकता है। बाकी वेस्ट इंडीज़ की तरफ से बात की जाए ब्रेंडन किंग, एविन लुइस। अब एविन लुइस का मैंने ऑलरेडी बोला था कि एविन लुइस फिलहाल के लिए लगा हुआ है परफॉर्म करने में, इसको मौका मिलता है ये प्रूव करने में लगा हुआ है। 94 पिछले मैच में बनाए थे, हालांकि ऐसा था कि भाई सर पे कफन बांध के खेल रहा था, हर बॉल बाउंड्री के लिए। अब पिछले मैच में चल भी गया, 94 बनाए एंड उसी तरीके की बैटिंग फिलहाल के लिए एविन लुइस की रही भी है। तो एक ग्रैंड लीग में ज़रूर आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, या तो बहुत एक हिट और मिस टाइप खिलाड़ी फिलहाल के लिए बन गया कि या तो बहुत ज़्यादा चल जाएगा और या फिर बिल्कुल ही आपको वो 10-12 रनों के आसपास आउट होता हुआ दिख जाएगा, ठीक है। तो अगर बना रहे हो ना, इसमें भी क्या बोलते हैं, स्मॉल लीग में भी अगर आप वाइस कैप्टन ट्राई कर रहे हो तो ध्यान रखना ये प्रॉपर एक रिस्क रहेगा कि या तो ये आपको बहुत अच्छे पॉइंट्स दे देगा या फिर बिल्कुल ही नहीं देगा, और बॉलिंग ये वैसे नहीं कराता है, ठीक है। तो सिर्फ बैटिंग के रूप में रहेगा। बाकी ब्रैंडन किंग है, रन बनाए 30, अब मैं बोल सकता हूँ लुइस का बस साथ निभा दिया ब्रैंडन किंग ने। तो उसके बाद में यहाँ से कैसे काटे 19 not out, Shai Hope के थे 6 not out. अब बैटिंग उतनी आई नहीं दोनों प्लेयर्स की एंड यहाँ से जैसे वहाँ से एक जॉर्डन कॉक्स है ना डिफरेंशियल पिक, वैसे यहाँ से कैसे काटे एक डिफरेंशियल पिक है अगर वेस्ट इंडीज़ की तरफ से ट्राई करना चाहो तो। बाकी I think कि वेस्ट इंडीज़ के जीतने के चांसेस अगेन इस मैच में भी रहेंगे। और उसके बाद मैं शाई होप विकेट कीपर हूँ, मैं शाई होप को डेफिनेटली पिक करने वाला हूँ, चाहे वह पिछले 3-4 मैच पर रन ना बनाए हो, बट शाई होप जैसा खिलाड़ी ओडीआई में ड्रॉप करना I don't think एक बहुत ज़्यादा कोई बढ़िया चीज़ रहती है। आ, उसके अलावा नेक्स्ट यहाँ से शिमरन हेटमायर है, शर्फिन रदरफोर्ड है। रिसेंटली रदरफोर्ड ने रन वगैरह बनाए हैं बढ़िया तरीके से। अब पिछले में तो चूंकि बैटिंग इनकी आई नहीं थी, बट एक चीज़ है, अगर इंग्लैंड सॉरी अगर वेस्ट इंडीज़ पहले बैटिंग करे तो definitely I think Sherfane Rutherford important बनता है, क्योंकि उस टाइम पे बैटिंग भी आ जाएगी एंड रन बनाने के भी चांसेस रहेंगे। और ग्रैंड लीग में भी आप ट्राई कर सकते हो, स्पेशली तब जब आप यहाँ से टॉप ऑर्डर के ऊपर रिस्क लो, एक दो खिलाड़ी आप ड्रॉप करो लाइक लुइस कार्टी या होप वगैरह को, तो उस केस में शर्फिन रदरफोर्ड फिर एक मस्ट है, क्योंकि ये जो रन आए हैं ना ये ज़्यादातर तो तभी आए हैं जब टॉप ऑर्डर फ्लॉप हुआ है। उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ से फिर रोस्टन चेज है। अब देखो यार रोस्टन चेज की तरफ से ना कोई बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आ रहा है, पिछले मैच में भाई ने 10 ओवर डाल दिए बिना कोई विकेट लिए यहाँ से, ठीक है। तो आ, सामने इवन एक लेफ्ट हैंडर के होते हुए तो यहाँ से रोस्टन चेज I think एक वो ड्रॉप करने लायक वो थोड़ा एक 50-50 टाइप ऑप्शन बन जाता है कि टीम नहीं बन पा रही है, ड्रॉप करना है तो रोस्टन चेज को कर सकते हैं। एंड बाकी अगर पिक कर पा रहे हो तो ठीक है, नहीं कर पा रहे हो तो छोड़ सकते हो, वाली चीज़ हो गई। आ, बाकी उसके बाद में गुदाकेश मोती है, ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट रहेगा, पिछले मैच में 4 विकेट निकाले। अल्जारी जोसेफ काफ़ी अच्छी फॉर्म में है, इवन अगेंस्ट इंग्लैंड रिकॉर्ड बढ़िया है तो इंपॉर्टेंट तो है, है। बाकी फोर्डे एंड जेडन सील्स में से किसी एक के साथ में जा सकते हो। पर्सनली I feel कि फोर्डे ज़्यादा बेटर ऑप्शन एक बनता है यहाँ से बॉलिंग के लिए। नेक्स्ट अगर बात की जाए तो यहाँ से आते हैं ज़रा अपने बेंच के ऊपर। तो बेंच में Romario Shepherd, Joel Andrew, Hayden Walsh, Shamar Joseph है। आप वेस्ट इंडीज़ को वैसे चेंज करना तो नहीं चाहिए क्योंकि जीते हैं तो मोस्ट प्रॉब्ली विनिंग कॉम्बिनेशन के साथ ही जाना चाहेंगे। एंड uh, जिस जिसको मौका मिला उस उसने अच्छा भी परफॉर्मेंस दिया था। बाकी अगर नेक्स्ट बात करें यहाँ से इस वेन्यू पर तो अट्ठारह सॉरी उन्नीस मैचेस वेस्ट इंडीज़ ने खेले हैं, 8 जीते हैं, 11 हारे हैं। और अगर नेक्स्ट बात की जाए इंग्लैंड की, उन्होंने भाई 10 खेले हैं, 5 जीते, 5 हारे, एकदम बराबर चल रहा है मामला। आ, उसके अलावा रनों की बात की जाए तो शाई होप का एवरेज भी आप देखोगे 67.12 का है, हालांकि वो नॉट आउट 2 बार रहा है, बट यस 10 मैच में 537 रन बनाना भी बहुत ज़्यादा है। बाकी एविन लुइस 8 मैच में 341 रन है और Will Jacks का नाम 3 मैच में 118 रन है इस ग्राउंड पर। आ, वहीं पर अगर बात की जाए विकेट्स की तो अल्जारी जोसेफ आप देखो 7 मैच में 9 विकेट निकाले हुए हैं। गुदाकेश मोती 3 मैच में 8 विकेट है और लिविंगस्टन के नाम भी इस ग्राउंड पर विकेट्स हैं जो कि है 3 मैच में 5 विकेट्स।
वहीं अगर हेड टू हेड की बात करें 106 मैचेस हो चुके हैं जिसमें इंग्लैंड ने तो जीते हैं भाई 53, वेस्ट इंडीज़ ने जीते हैं 47, बट आज के लिए ऑब्वियसली वेस्ट इंडीज़ के अगेन परफॉर्म करने के ज़्यादा चांसेस है और छः मैचेस ऐसे हैं जो कि नो रिजल्ट पे रहे। अब हेड टू हेड में अगर रनों की बात करें तो वापस अगेन आपको शाई होप ही देखने को मिलता है। सोलह इनिंग में 525 रन है शाई होप के नाम, 37 का एवरेज यहाँ पर भी है। एविन लुइस आठ इनिंग में 325 रन है और एविन लुइस ने दो पारियां बहुत बड़ी बड़ी खेली है, जैसे एक तो है 176 की, एक है इसी में 94 रन की, ठीक है। मतलब अगर कुल मिला के आप देखो यहाँ से तो आ, ये हो जाते हैं टू, कितने हो गए भाई, एक सौ अस्सी, यस दो सौ सत्तर रन तो भाई इसने दो ही मैच में बना दिए, ठीक है। और बाकी के अगर देखा जाए यहाँ से तो फिर यस बाकी के जो पचपन रन है वो बनाए हैं बाकी के पचपन, हाँ छः मैचेस में फिफ्टी फाइव रन मतलब कि। तो अगर देखा जाए तो भाई इसने दो पारियां बहुत अच्छी खेली हैं, बाकियों में बिल्कुल ही फ्लॉप रहा है। और जैसा मैंने अभी बोला भी थोड़ी देर पहले आपको प्लेइंग इलेवन के टाइम पर कि एविन लुइस का सिंपल सा रहने वाला, या तो बहुत अच्छे पॉइंट्स या बिल्कुल नहीं, वो एवरेज वाला मामला है ही नहीं कि भाई तीस पैंतीस पॉइंट दे के जाएगा या बीस पच्चीस पॉइंट दे जाएगा, या तो वो साठ सत्तर सौ पॉइंट है या फिर बिल्कुल ही वो दस बारह पॉइंट के आसपास। आ, उसके अलावा शिमरन हेटमायर आठ इनिंग में दो सौ चौबीस, थर्टी सेवन का है एवरेज। Will Jacks चार इनिंग में एक सौ पैंतीस, थर्टी एट के, सॉरी, थर्टी थ्री के एवरेज के साथ में। लिविंगस्टन ने तीन मैच में एक सौ दस बनाए हैं, फिल सोल्ट ने चार मैच में बनाए हैं एटी एट रन और रोमारियो शेफर्ड के नाम भी है वैसे तीन मैच में एक सौ आठ रन तो, ठीक है। नेक्स्ट विकेट्स की बात करें तो आदिल राशिद हेड टू हेड में सबसे ऊपर बारह इनिंग इक्कीस विकेट, उसी के साथ में अल्जारी जोसेफ है सात इनिंग में और पंद्रह विकेट निकाल रखे हैं। बाकी सबका रिकॉर्ड ठीक है, बस फोर्डे दो मैच में पांच, गुडाकेश मोती चार मैच में आठ, लिविंगस्टन के नाम चार मैच में पांच विकेट्स। बात करें देखो यहाँ से अपनी टीम की, तो टीम में किस किस को आ जाओ भाई, टीम में किसको रखा है, विकेट कीपर में अपने पास में होप, बाकी बैटर सेक्शन में लुइस है, किंग है, उसके बाद में लिविंगस्टन को पिक किया हुआ है, आ, बाकी सैम करन एंड यहाँ से Will Jacks हो जाते हैं, उसके बाद में राशिद है, आर्चर है, गुडाकेश मोती, जोसेफ एंड फोर्डे को पिक किया हुआ। ऑप्शंस कौन कौन से बनते हैं, पहला ऑप्शन है यहाँ से फिल सोल्ट अगर ब्रेंडन किंग की जगह पर जाना चाहो, ठीक है। आ, दूसरा ऑप्शन आपके पास में यहाँ से कौन है, दूसरा वैसे रोस्टन चेज का है, और अगर रोस्टन चेज ले रहे हो तो फिर फोर्डे वगैरह को आपको ड्रॉप करना पड़ेगा, फोर्डे या किंग में से किसी एक को। रदरफोर्ड वो फर्स्ट बैटिंग करते वक्त ही एक अच्छा ऑप्शन बनता है, एंड कैसे काटी वो एक एज अ डिफरेंशियल पिक अगर ट्राई करना चाहो तो अगेन फोर्डे या फिर किंग की जगह पर ही है वो ऑप्शन पिक करने का। तो ये जाती है फिलहाल कल team, captain Sam Curran, vice captain बन गया मोती को, वाइस कैप्टन अगेन अगर ट्राई करना हो जैसा रिस्की है तो वो है यहाँ से एविन लुइस का। तो ये जाती है फिलहाल के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाफट से वो भी कर लो, और हाँ बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोस वगैरह मिस ना कर पाओ। Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन कर लेना जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, ठीक है। बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।